Hello friends, तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके PAN card के बारे में और आज की इस वीडियो में आपको ये बताने वाला हूं कि कैसे आप घर बैठकर अपने मोबाइल के अंदर आपकी जो PAN card की डिटेल्स होती हैं उनको ऑनलाइन चेक कर सकते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर डिटेल्स में आपका मोबाइल नंबर, आपकी डेट ऑफ बर्थ, आपका फादर्स नेम, आपका खुद का नाम या फिर आपका जो एड्रेस है, वो जो डिटेल्स होती हैं उनको आप आसानी से कैसे चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं और जानते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आ चुका हूँ अपने मोबाइल की स्क्रीन पर और आप जानते हैं कैसे आप PAN card की डिटेल्स को चेक कर सकते हैं खुद से ही घर बैठकर अपने मोबाइल पर। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको अपना गूगल ओपन कर लेना है और गूगल ओपन करने के बाद आपको एक कह सकते हैं वर्ड टाइप करना है, ई फिलिंग। ई फिलिंग यहाँ पर फ्रेंड्स जैसे ही आप टाइप करेंगे, जैसे मैंने ये कर दिया आप देख सकते हैं, तो आपके सामने सबसे पहले एक वेबसाइट आएगी इनकम टैक्स की, जो कि हमारे PAN card से ही रिलेटेड होती है। इस पर यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। फ्रेंड्स यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे तो इसकी जो आधार, हमारा जो PAN card होता है उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आप लोग यहाँ कह सकते हैं ओपन हो जाएगी आपके सामने और यहाँ पर आपको एक पॉपअप दिखाई देगा, उसको आपको यहाँ पर काट देना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने इसको यहाँ पर कट कर दिया है। अब आप फ्रेंड्स यहाँ पर क्या करना है कि यहाँ पर आप देख पाएंगे डिस्प्ले में, यहाँ पर अगर आप एक नए यूज़र हैं, इससे पहले आपने इसका इस्तेमाल नहीं किया, तो यहाँ पर आपको रजिस्टर्ड करना होगा। रजिस्टर्ड में क्या होगा फ्रेंड्स, यहाँ पर आपकी कह सकते हैं आपका पूछेगा कि आप एक इंडिविजुअल हैं या फिर आपका कोई ऑर्गेनाइजेशन है जिसके लिए आपने PAN card का अप्लाई किया था, तो आप एक इंडिविजुअल पर क्लिक करेंगे। कंटिन्यू करने के बाद आपकी जो बेसिक डिटेल्स होती हैं फ्रेंड्स यहाँ पर, वो यहाँ पर आपको फिल करनी होंगी। जैसे आपका PAN card हो गया, आपका सर नेम या फिर आपका फुल नेम, आपकी डेट ऑफ बर्थ हो गया। इसके बाद फ्रेंड्स आपको जो नेक्स्ट स्टेप आएगा उसमें आपका मोबाइल नंबर मांगेगा और उसमें आपका जो ओटीपी आएगा उसको यहाँ पर फिल कर देना है और आपका एक पासवर्ड क्रिएट हो जाएगा। तो फ्रेंड ये सभी काम करने के बाद आपको एक पासवर्ड मिल जाएगा और उस पासवर्ड के साथ आपका जो पैन नंबर है वो आपकी यूज़र आईडी रहेगी। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आपको बैक आना है। बैक आने के बाद फ्रेंड्स आपको करना क्या है कि आपको जहाँ पर जहाँ आपने रजिस्टर्ड के लिए क्लिक किया था उसके नीचे एक ऑप्शन दिखाई देगा लॉगिन का। इस लॉगिन वाले ऑप्शन पर जब आप क्लिक करेंगे तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको एक कह सकते हैं डिटेल्स फिल करने होंगे, आपका यूज़र आईडी और आपका पासवर्ड। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आपका यूज़र आईडी होगा, जो आपका PAN card नंबर है वो आपका यूज़र आईडी हो जाता है और पासवर्ड जब आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन में जब आप वहाँ पर कंप्लीट करेंगे उस प्रोसेस को तो पासवर्ड वहाँ पर आपको क्रिएट करना होता है। तो यहाँ पर आप अपनी उन डिटेल्स को यहाँ पर जैसे मैंने यहाँ पर सेव कर रखी मैं फिल कर देता हूँ। यहाँ पर इन दोनों को डालने के बाद आपको एक कैप्चा डालना होता है। इस कैप्चा को फिल करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर मैं इसे फिल कर देता हूँ। यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने इसे फिल कर दिया है। अब यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन मिलता है कि आप अगर अपनी डिटेल्स डिटेल्स को एक ओटीपी के साथ चेक करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। नीचे रिक्वेस्ट ओटीपी है, इस पर क्लिक करेंगे तो पहले आपके मोबाइल पर ओटीपी आएगा, उसके बाद आपका ये ओटीपी डालने के बाद लॉगिन हो पाएगा। तो मैं यहाँ पर ओटीपी को हटा देता हूँ। आप ऐसा कर सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं, मैंडेटरी नहीं है। यहाँ पर फ्रेंड्स डिटेल को फिल करने के बाद आपको लॉगिन पर क्लिक करना है।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर लॉगिन पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप अपना कह सकते हैं एक प्रोफाइल में चले जाएंगे जो कि आपके PAN card से रिलेटेड है। यहाँ पर आप देख पाएंगे ऊपर यहाँ पर मेरा नाम दिखाई दे रहा है दीपक कुमार। जी हाँ फ्रेंड्स, ये मेरा कह सकते हैं प्रोफाइल एक तरीके से PAN card वेबसाइट पर खुल चुका है। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको करना क्या है, आपको क्लिक करना है प्रोफाइल सेटिंग पर। प्रोफाइल सेटिंग पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पर दिखाई देंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो सबसे पहला ऑप्शन है my profile, उस पर यहाँ पर आपको क्लिक करना है। फ्रेंड्स यहाँ पर क्लिक करने के बाद अब मैं आपको बता देता हूँ कि आपकी जो भी डिटेल्स होंगी वो आपकी यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा पैन डिटेल्स। इस पैन डिटेल पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपकी सारी डिटेल्स फ्रेंड्स यहाँ पर आ जाएंगी। यहाँ पर देख सकते हैं जो PAN card नंबर है वो यहाँ पर दिखाई देगा, नाम आपका दिखाई देगा, पूरा नाम, आपकी डेट ऑफ बर्थ, आपका जेंडर, कैटेगरी, किस इंडिविजुअल है या कोई बिजनेस है आपका, आपका एड्रेस दिखाई देगा। जो भी एड्रेस आपने इस PAN card को बनवाते टाइम पर दिया होगा वो एड्रेस यहाँ पर आपका मेंशन हो जाएगा। फ्रेंड्स यहाँ पर आपकी और भी डिटेल्स दिखाई देती हैं, जैसे आप किस एरिया में रहते हैं या स्टेटस आपके PAN card का क्या है, कि आपका PAN card एक्टिव है या नहीं है, आप सिटीज़न कहाँ के हैं, ये सब डिटेल्स यहाँ पर आप आसानी से ऑनलाइन देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स कुछ इस तरीके से आप अपनी PAN Card details को देख सकते हैं। मैं उम्मीद करूंगा मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी और अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो फ्रेंड्स चलिए चलते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।